हेलो फ्रेंड्स जीम के एजुगेशन ट्यूब में आपका स्वागत है मैं आपकी हूस्टेंट अगांग्शा अपने नया वीडियो लेकर फिर हाजिर हूँ उम्मीद है आपने मेरे पिछले सारे वीडियो देखे होंगे और उन्हें पसंद किया होगा और अभी तक नहीं देखे हैं हमारे सारे पिछले वीडियो तो हमारे चैनल पर चाहिए प्रिवियस वीडियो देखिए यदि आपको अच्छे लगते तो लाइक कीजिए अपने दोस्तों से हमारा वीडियो शेर कीजिए और यह दिये अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, आप मैं चैनल के न्यूवियर्स है सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइक और प्रेस कीजिए, जिससे आने वाले सबी वीडियो का नोटिविगेशन आपको मिल सके और आप समय पर उसका लाप ले सके चलिए शुरू करते हैं, पार्टियोजना बनाना, सबसे पहले हम पार्टियोजना का क्रमांग डालेंगे, उसके बाद लैक बोट फिलिंग बनाएंगे, जिसमें आपको आपका नाम, विध्याले का नाम, कक्षा, विशय, प्रकरण, दिनांग, समय और कालाश डालना होता इनाइएउएस वाले टीचर विध्याले के नाम में अपने स्कूल का नाम लिखेंगे, बाकि सारे जो छात रध्या, पगिया चात रध्या पिका है, उन्हें जहां भी प्रैक्टिस टीचेंग लिए बेजा जाएगा, उस जगा का नाम लिखेंगे, कक्षा हमारी तीस्री क प्रकरण है विशे है गड़ेज और प्रकरण है जोड़ घटाउध यानि कि हम दीन लगशों का जोड़ घटानों उन्हें सिखेंगे तो इतके वो दो अंगो, जोड़ना अच्छा से जानतें अब हम उने उन्सी ग्यान को आगे बढ़ाते हुए दीनकों का जुमुर सिखाएंगे फिर आता है सामान्य उद्देश है जो हमारे विश्य से सब्बंदित होते हैं हमारा विश्य गड़े थै तो उसी से भी हमारे सामान्य उद्देश होंगे यहाँ पर हमने पूर्वनुसार लिखा है क्योंकि हमारे गड़े द्विश्य पढ़ाने के सब्देश है सब्देश है पार्टी उजना के लिए एक सामानों में इसलिए हमने पूर्वनुसार लिखा है आप चाहे तो आप लिख सकते हैं लेकिन अपने सिक्षक से पहले पूछ लें जो भी आपको वहाँ पर पढ़ा रहा हो सिखा रहा हो पार्टी इस्टा बढ़ाना और जो चेक करता हो उससे पूछे फिर उसके बात लिखे नहीं तो हमारे पिछले वीडियो से देखकर सामाने उद्देश से लेख सकते हैं फिर आता है विसस्ट उद्देश जो हमारे प्रक्रिया समझाना तीनंको वाली संख्याओं का जोडवा घटा सिखाना आती पिर आता है सेंख्शन अधिकम सामाघंडी जिस में लपेट चाह पर चारट्ष तर बाट्ट बुसता कीät सब हम साहें सेंख्षन सामाघंडी की तोर पर इस्त bizimthrough जिसमें की या फिर आगमन निय्मन विदी का इस्तमाल करते हैं या आप फिर आगमण निकमन विदी का इस्तमाल करते हैं उसके बाद प्रस्तार ना इससे पहले एक ज़रुरी बात यदि आप हमारे चैनल से संबंधित link or pdf चाहते हैं तो आप हमें हमारे टेलेग्राम गुरूप में जोईन कर सकते हैं वहाँ पे आपको हमारे चैनल से संबंधित link or pdf मिल जाएंगी और यदि आप चाहते हैं कि हम आपके topic को लेकर video बनाएं तो आप हमें lesson की pick भी सकते हैं हम उसका video जल से जल बनाकर आपके लिए upload करेंगे और यदि आप maths के पिछले lesson plan देखना चाहते हैं तो उसके लिए आप description में जा सकते हैं वहाँ पे आपको maths से related और भी हमारे channel से related और भी pdf मिलेगी मैस की भी आपको pdf मिलेगी sorry pdf बोल दिया मैंने playlist मिलेगी आप वहाँ से उस playlist पे गलिख कीजे और वहाँ पे आपको maths की सारी पार्थियोजना एक साथ दिखेंगी आप वहाँ से देखका पार्थियोजना बना सकते हैं चलिए हम अपने topic पे आते हैं हम अगला point है प्रस्तावना जिसमें हम क्रमांग प्रसिक्षू सिक्षक वहवार विध्याती वहवार कॉलम बनाएंगे हम उन्हें प्रशने blackboard पर लिखकर जोडने देंगे कि 5 धंच है कितना हुआ वो बताएंगे 11 फिर हम 17 धंटेई स्पूशेंगे वो उसका उत्तर देंगे फिर हम 15 धंटेई बीस पूश लेंगे तो उसका उत्तर देंगे फिर हम उनसे तीन अंकों का जोड़ पूचेंगे तो उने नहीं आएगा तब होता है हमारा समस्यात पर प्रशने तब हम बच्चों से कहेंगे कि बच्चों अभी तक हमें दो अंकों का जोड़ाता था, अब हम आगे उसी को तीन अंकों का जोड़ गरना सीखेंगे, यह भी हमारा उत्ते शिकतन उसके बाद आता है, प्रस्तुती गरन, जिसमें हम करमांग, सिक्षिन मिंदू, सिक्षक प्रसिक्षु वहवार, विद्ध फिर चार किताबे, पांच किताबे कितनी हुई तो वह नौ बताएंगे, ऐसे हम उन्हें पंद्रा चाख में से पांच हटा दी तो कितनी हुई, तो वह बताएंगे, तास हुई हम उन्हें ब्लैक बूड़ पर भी करके बताएंगे, अगर हम चार सो में से निक सो पांच बच्चे प्रयास करेंगे, बगर उन्हें नहीं आपाएगा, फिर हम उन्हें करके बताएगे, इसी तरीके से हम और भी उन्हें सवाल कराएगे, जैसे हमने यह दो तिन सवाल लिके हुए है, फिर जोड घटाना, सिखाने के लिए कुछ गतिविदिय कराएजाएगी, जिसे जोडने में हम काड़ी होगा, बहुत सारी चीज़े होती है, हम वो जो मूती डलवेस तार होते हैं, उन्हें से सिखा सकते हैं, आपको जो भी लगया आप वो इस्तमाल करके उनको सिखा सकते हैं, फिर उसके बाद आता है पुन्रवर्त्य प्रश्न, हमने उन्हें जोड जोड़ाना सिखा दिया है, अब हम उन्हें से कुछ पुन्रवर्त्य प्रश्न करने के लिए देंगे, और जब वो कर लेंगे, तो हम उन्हें प्लैकपोर्ट पर करके, फिर से एक्स्प्लेइन करेंगे, और पाट की पुन्रवर्त्य करेंगे, फिर हम उन्हें काक्षा कारे देंगे और इससी दौरान हम पिछले दिन का हमबक चेक कर लेंगे क्योंकि जब हम हमबक चेक करते हैं तो हमें उन्हें कुछ कारे करने को देना होता है जिससे वो शोर ना करें और हमारा कक्षा से नियंत्रण ना जाए तो सबसे अच्छा समय है ये कक्षा कारे देने का कि ज उसके बाद आता है टेपड़ी जिसमें आपका जो भी परिविक्षक होगा वो आपको यहां पर टेपड़ी दिकर बताएगा कि आपका पार्ट का प्रस्तुती गरण कैसा था अच्छा था बुरा था मत्हिंता क्या सुधार क्या बचकता है यानि कि आपके लेसन प्लान से इसके बाद आता है अस्ताक्षर का कॉलब आपके अस्ताक्षर विशेशिक्षक के अस्ताक्षर और परिविक्षक के अस्ताक्षर यहां पे हमारा ये वीडियो समापत होता है आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट करकर जरूर बताएए अच्छा लगता है लाइक कीज अपने दोस्तों से हमारा वीडियो शेयर कीजिए धन्यवाज जय है